हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, quicknews प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है कौन थी महान स्वतंत्रता सेनानी Uda Devi. 16 नवंबर को पासी समुदाय की स्वतंत्रता सेनानी Uda Devi की शहादत की याद में Lucknow के Sikandar Bagh सहित Uttar Pradesh के विभिन्न स्थानों पर कार्यक्रम आयोजित किए गए। Uttar Pradesh के साथ साथ Madhya Pradesh, Bengal और Bihar में भी Uda Devi को श्रद्धांजलि देने के लिए विभिन्न स्थानों पर सभाएं हुई। Uda Devi को न केवल उनकी वीरता की कहानियों के लिए याद किया जाता है, बल्कि एक नेता के रूप में, उनके कौशल के रूप में भी उन्हें याद किया जाता है। इनका जन्म उजीराव Lucknow में हुआ था। वह अवध की बेगम Hazrat Mahal के शाही गार्ड का हिस्सा भी थीं। इनके पति मक्का पासी अवध के नवाब वाजिद अली शाह की सेना में पैदल सिपाही के रूप में काम करते थे। Hazrat Mahal के महल में वंचित वर्ग के समुदायों से संबंधित कई महिलाएं थीं और उनका काम ज्यादातर रॉयल्टी की जरूरतों का ख्याल रखना था। उनमें से कुछ महिलाओं को योद्धाओं के रूप में प्रशिक्षित किया गया। Uda Devi उन योद्धाओं में से एक थी। गौरतलब है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बीच 10 जून को इस्माइलगंज के पास Lucknow की सेना और हेनरी लॉरेंस के नेतृत्व में ब्रिटिश सैनिकों के बीच एक लड़ाई लड़ी गई। इस लड़ाई में मक्का पासी की मृत्यु हो गई। पति की मृत्यु ने Uda Devi को विद्रोह में अधिक सक्रिय भूमिका निभाने के लिए प्रेरित किया। इसके बाद 16 नवंबर अठारह सौ सत्तावन को गोमती नदी के पास तैनात ब्रिटिश रेजिमेंट से भिड़ने वाले सैनिकों में Uda Devi शामिल हुई। हालांकि इतिहास में लड़ाई का अधिक दस्तावेजीकरण नहीं किया गया है, लेकिन कहा जाता है कि Uda Devi ने एक पेड़ के ऊपर से गोलियां चलाकर कम से कम 3 दर्जन ब्रिटिश सैनिकों को मार डाला। बाद में एक अन्य बटालियन ने इस रहस्यमयी हत्यारे को मार गिराया और वह खून से लथपथ होकर जमीन पर गिर पड़ी। Mutiny at the margins, new perspective on the Indian uprising of 1857 volume 7 में उल्लेख किया गया है कि ब्रिटिश अधिकारियों ने भी Uda Devi के सम्मान में सिर झुकाया।